हेलो स्टूडेंट, हम आपके लिए लेकर आए हैं बीए प्रथम वर्ष के सेकंड सेमेस्टर विषय शिक्षा शास्त्र के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। यह भाग आठ है, सात भाग हम करवा चुके हैं तो प्ले लिस्ट में पड़े हुए हैं तो आप देख सकते थे। स्टूडेंट, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इन्हीं क्वेश्चनों में से आपके पेपर में क्वेश्चन आएंगे, इसलिए आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और अपने दोस्तों को भी हमारी लिंक शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिल सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, भारतीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष थे sir William Hunter. Question number दो, प्राथमिक शिक्षा को स्थानीय निकायों को सौंपने का सुझाव किसने दिया था? भारतीय शिक्षा आयोग ने दिया था। क्वेश्चन नंबर तीन, अठारह सौ बयासी के प्रथम शिक्षा आयोग को किस नाम से जाना जाता है? हंटर आयोग के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर चार, हमारे देश में माध्यमिक शिक्षा की स्थापना का सुझाव किस आयोग ने दिया था? कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग ने दिया था। क्वेश्चन नंबर पाँच, भारतीय विश्वविद्यालय के आंतरिक प्रशासन हेतु कार्यकारिणी परिषद के गठन का सुझाव किस आयोग ने दिया था? कलकत्ता विश्वविद्यालय ने दिया था। क्वेश्चन नंबर छः, सरकार ने कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया था 1917 ईस्वी में किया था। क्वेश्चन नंबर सात, सन 1921 तक भारत में विश्वविद्यालयों की संख्या हो गई बारह। क्वेश्चन नंबर आठ, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना हुई थी सन 1948 ईस्वी में हुई थी। क्वेश्चन नंबर नौ, आयोग का मुख्य कार्य था विश्वविद्यालय शिक्षा के गुण दोषों का अध्ययन करना। क्वेश्चन नंबर दस, आयोग द्वारा निर्धारित विश्वविद्यालय शिक्षा के उद्देश्य संख्या में थे नौ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, राधाकृष्णन आयोग की संस्तुतियां संबंधित थीं उच्च शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर बारह, उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी की जगह प्रादेशिक भाषा हो, यह सुझाव दिया विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने दिया। क्वेश्चन नंबर तेरह, ग्रामीण विश्वविद्यालय की स्थापना का सुझाव किस आयोग ने दिया था? विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने दिया था। क्वेश्चन नंबर चौदह, वर्धा योजना की नींव किसने डाली? गोपाल कृष्ण गोखले ने डाली। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्न में से बेसिक शिक्षा के उद-, क्या उद्देश्य हैं? बालकों में नागरिक गुणों का विकास करना, बालकों में नैतिक विकास करना, बालकों को जीविकोपार्जन की शिक्षा देना। उपर्युक्त सभी इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सोलह, बुनियादी हस्तकला सूर्यमंडल के केंद्र के रूप में होनी चाहिए एवं अन्य विषयों को ग्रह नक्षत्रों की तरह चारों ओर घूमने तथा केंद्रीय सूर्य से अधिक उत्ताप या रोशनी को प्राप्त करना चाहिए। यह कथन किसका है? श्री लालाजी का कथन है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, वर्धा योजना में किस विषय को केंद्रीय विषय मानकर शिक्षा दी जाती है? हस्तकला।
क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्न में से कौन वर्धा योजना का गुण नहीं है? धार्मिक शिक्षा पर बल, ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन को जाना जाता है वर्धा शिक्षा सम्मेलन के नाम से। क्वेश्चन नंबर बीस, बेसिक शिक्षा की विस्तृत रूपरेखा बनाने के लिए किस समिति का गठन किया गया? जानकी हुसैन समिति का गठन किया गया। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, प्रत्येक बुनियादी विद्यालय में एक वर्ष में कितने दिन कार्य करने की उम्मीद की जाती है? 280 दिन। क्वेश्चन नंबर बाईस, महात्मा गांधी की शिक्षा योजना संबंधित है प्राथमिक शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर तेईस, वर्धा शिक्षा सम्मेलन कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर चौबीस, कोठारी आयोग की नियुक्ति की गई चौदह जुलाई सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को की गई। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, कोठारी आयोग ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की इक्कीस महीने दस दिन में। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, समान कार्य तथा समान वेतन के सिद्धांत की सिफारिश की कोठारी आयोग ने। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा परिषद की स्थापना की सिफारिश किस आयोग ने की? कोठारी आयोग ने। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, वरिष्ठ विश्वविद्यालयों की स्थापना का सुझाव दिया था कोठारी आयोग ने। क्वेश्चन नंबर उनतीस, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग पाँच वर्षों में कम से कम एक बार मॉडल पाठ्यक्रम चर्चा को अद्यतन अप टू डेट बनाने का कार्य करें, यह सुझाव किसने दिया था? कोठारी कमीशन उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ ने दिया था। क्वेश्चन नंबर तीस, माध्यमिक शिक्षा आयोग की नियुक्ति किसकी अध्यक्षता में हुई? डॉक्टर ए लक्ष्मण स्वामी मुदालियर के अध्यक्षता में हुई। क्वेश्चन नंबर इकतीस, आयोग ने अपनी रिपोर्ट केंद्रीय शासन को प्रस्तुत की नौ सॉरी उनतीस अगस्त सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, बहुउद्देशीय विद्यालय तथा विभिन्नीकरण पाठ्यक्रम की सिफारिश किस आयोग ने की थी? मुदालियर आयोग ने की थी। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, माध्यमिक शिक्षा आयोग के अनुसार एम एड कोर्स में केवल उन्हीं प्रशिक्षित स्नातकों को प्रवेश मिलना चाहिए जिन्होंने तीन वर्ष तक अध्यापन कार्य किया हो। उसमें आ ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, मुदालियर आयोग के अनुसार उच्चतर माध्यमिक शिक्षा का समय निश्चित किया गया चार वर्ष में। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी का दस्तावेज कितने खंडों में है? बारह खंडों में है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, सी ए बी ई का पूरा नाम क्या है? केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब बनी थी? सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में बनी थी।
क्वेश्चन नंबर अड़तीस, यशपाल समिति प्रतिवेदन के अनुसार शिक्षक शिष्य अनुपात प्राथमिक कक्षाओं में क्या होना चाहिए? एक अनुपात तीस होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, माध्यमिक शिक्षा आयोग की नियुक्ति किस सन में हुई थी? सन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुई थी। क्वेश्चन नंबर चालीस, नई शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी विभाजित है, बारह भागों में विभाजित है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, नर्सरी के नाम से पूर्व माध्यमिक विद्यालय का श्रेय किसे जाता है? फ्रोबेल को जाता है। क्वेश्चन नंबर बयालीस, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के अनुसार राष्ट्रीय आय का कितना प्रतिशत शिक्षा पर व्यय किया जाना चाहिए? छह प्रतिशत व्यय किया जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, अपव्यय व अवरोधन का संबंध है प्राथमिक शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर चवालीस, यूरोपियनों के भारत आने के समय यहाँ की शिक्षा की क्या स्थिति थी? दयनीय स्थिति थी। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, प्रारंभिक ब्रिटिश काल में भारतीय शिक्षा के प्रचार प्रसार में उल्लेखनीय योगदान किसने दिया? ईसाई मिशनरियों ने दिया। क्वेश्चन नंबर छियालीस, मुदालियर आयोग की संस्तुतियाँ संबंधित थीं माध्यमिक शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, मुदालियर कमीशन की नियुक्ति हुई सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में हुई। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, उन्नीस सौ उनतालीस की आचार्य नरेंद्र देव समिति ने प्राथमिक तथा माध्यमिक शिक्षा के विषय में अनुवेदन किया। इसमें बा ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर उनचास, कोठारी कमीशन का निर्माण हुआ सन उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में हुआ। क्वेश्चन नंबर पचास, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के सुझाव तथा शिक्षा आयोग उन्नीस सौ छियासठ के सुझाव बहुत कुछ मिलते जुलते थे। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, नई शिक्षा नीति अठारह सौ छियानवे के अनुसार भारत में शिक्षा की संरचना है दस प्लस एक प्लस तीन। क्वेश्चन नंबर बावन, शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ के अध्यक्ष थे प्रोफेसर दौलत सिंह कोठारी थे। क्वेश्चन नंबर तिरपन, मुदालियर कमीशन संबंधित है माध्यमिक शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर चौवन, राष्ट्रीय शैक्षिक नीति उन्नीस सौ छियासी में उच्च पद्धति को गतिशीलता प्रदान करने के लिए कार्यक्रमों और नीतियों की प्रमुख विशेषता क्या है? अनुसंधान को सरल बनाना। क्वेश्चन नंबर पचपन, नई राष्ट्रीय शैक्षिक नीति उन्नीस सौ छियासी के प्रमुख उद्देश्य क्या हैं? शिक्षा का व्यवसायीकरण, वैज्ञानिक एवं प्राविधिक परिवर्तन से छात्रों को अवगत कराना, निरक्षरता को दूर करना। उपर्युक्त सभी इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छप्पन, नई राष्ट्रीय शैक्षिक नीति उन्नीस सौ छियासी किसकी देन है? राजीव गांधी की देन है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, नई राष्ट्रीय शैक्षिक नीति उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षा को अनिवार्य तथा निःशुल्क बनाने के लिए कौन सी योजना निर्मित की गई है?
ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की गई है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, प्राथमिक शिक्षा के लिए खेर समिति ने आयु सीमा प्रस्तुत की थी छः से चौदह वर्ष। क्वेश्चन नंबर उनसठ, हिंदुस्तानी तालीम संघ ने बेसिक शिक्षा का एक विस्तृत रूप तैयार किया था जो वर्धा योजना के ही अनुरूप था, उसे स्वीकार किया गया था। सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वीकार किया गया था। क्वेश्चन नंबर साठ, वर्तमान समय में वर्धा शिक्षा को कह सकते हैं बेसिक शिक्षा। स्टूडेंट ये हो गए हमारे साठ क्वेश्चन। आगे के क्वेश्चन हम आपको अगले भाग में देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank.